और देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब लाल बटन है, बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आपने एक लाख का स्टॉक पोर्टफोलियो अगर नहीं देखा हमारा तो ज़रूर देखें। TCS limited, बेसिक चीज़ पहले मैं बता दूँ कंपनी के बारे में, हालांकि सबको पता है, मोस्टली जो लोग stock market में हैं या फिर जो लोग इसमें जॉब करते हैं, जो लोग इनकी सर्विसेज लेते हैं, बहुत सारे लोगों को पता है कि टाटा की एक बेहतरीन IT software solution provide करने वाली कंपनी है और देश की बड़ी कंपनी है, IT software industry और सेक्टर की नंबर वन कंपनी है। तो यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ में किन किन इंडस्ट्रीज़ के लिए काम करती है, banking and financial services, communication, media and technology, high tech, life science and health care, public services, travel, transportation and hospitality, consumer goods and distribution, energy resources and utilities, insurance, manufacturing, retail. ये तो रही इनकी इंडस्ट्रीज। और सर्विसेज में जो है business operations, consulting, analytics and insights, automation and AI, IoT, cloud applications, blockchain, cloud infrastructure, cyber security, TCS interactive, industrial engineering, quality engineering, enterprise, इस तरीके से बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को, अलग-अलग कंपनियों को। और जो यहाँ पे हम पहले टी डी एस, सॉरी, हम Dividend भी देख ले रहे हैं कि साल में चार दफ़ा, अगर मान लीजिए आपके पास काफ़ी मात्रा में शेयर्स हैं तो चार बार आपको साल में कंपनी Dividend देती है जो टैक्स फ्री होता है, और आप चाहें तो उसको री इन्वेस्ट करें, चाहे अपने पर्सनल खर्चे में लाएं, ये आपको कंपनी की तरफ से लाभांश दिया गया उपहार है। हर साल देखिए 2016 में भी चार दफ़ा दिया, 17 में भी चार दफ़ा दिया, 18 में भी चार दफ़ा दिया, हालांकि पांच बार यहाँ मेंशन है, लेकिन ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर को दिया, इसलिए हम इसको कंसिडर करेंगे 2019 में ही। तो बेहतरीन Dividend पेइंग स्टॉक और टाटा का जो आज प्राइस है, बजट के बाद IT sector में और IT की जितनी भी कंपनियां हैं उनमें TCS में भी गिरावट लगातार है और अब गिरकर ये हो चुका है 2109, जो कि बहुत कम गिरावट है। जैसे बहुत सारे जो माइक्रो कैप कंपनी होती है वो तो बुरी तरह टूट जाती हैं जिस हिसाब से मार्केट में भारी गिरावट आती है। ऐसी दिग्गज कंपनियां सिर्फ बाईस सौ बानवे जो इनका हाई रहा है साल का, लो बनाया था सत्रह सौ चौरासी। तो अगर ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि इससे नीचे और मिलता है तो ख़रीदने के लिए अच्छा सुनहरा अवसर रहता है। आज है July दस दो हज़ार उन्नीस, दो बज के दस मिनट हो चुके हैं। करंट प्राइस चल रहा है इसका बी एस ई पे इक्कीस सौ नौ रुपये और इसका जो मार्केट कैप है सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ उनसठ करोड़। ई पी एस है तिरासी, thirty three point eight seven, P ratio twenty five point one five, book value है two thirty nine, price to book है eight point eight zero, face value एक की रह गई है, डिलीवरेबल है फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास।
और अगर हम कर्जा देख लें कंपनियों पे, ये ज़रूरी होता है देखना कि किस कंपनी पे कितना कर्जा है। तो मैं बता दूं ये डेट फ्री कंपनी है। बैलेंस शीट पे अगर हम यहाँ पे चेक करते हैं टोटल डेट तो 33 करोड़, जो कि एक बहुत ही ना के बराबर है। पता नहीं क्यों इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जबकि जिनका एक क्वार्टर में 8,714 करोड़ जिनका नेट प्रॉफिट हो, उनके लिए कौन सी <laughs> मामूली बात है। तो चलिए डेट फ्री कंपनी है, यहाँ पे हमने देख लिया। अब हम इसके रिजल्ट्स भी देख लेते हैं, जून के आ चुके हैं जो। और हाँ, पहले हम रिटर्न पे आ चुके हैं तो रिटर्न देख लेते हैं। देखिए 10 सालों में नौ सौ अड़सठ परसेंट, यानी करीब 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 आप दस, दस सौ परसेंट मानिए, एक हज़ार परसेंट थोड़े से ही रह गए। तो अगर आपका पैसा TCS में 10 सालों में 10 गुना हो गया है तो बहुत बड़ी बात है। दिग्गज कंपनियां ने, कंपनी ने अच्छा रिटर्न दिया है आपको, जिसमें कम रिस्क है। आप अगर ऐसी कंपनियों में पैसा डालते हैं तो आपका नेगेटिव में रिटर्न नहीं मिलता। 5 सालों में 79% के आसपास का रिटर्न है, जो कि कम है। 4 सालों में भी मानता हूँ कम है। 3 सालों में भी 73% के आसपास का रिटर्न, 2 सालों में 72 रिटर्न के आसपास ठीक है, और एक साल में 12% के आसपास के, जो कि ठीक है। ईयर टिल डेट में 11% के वो भी ओके है। 6 मंथ में 11.5% के आसपास का रिटर्न है। 3 मंथ्स में 3% के आसपास का रिटर्न है, लेकिन एक महीने से लगातार इसमें गिरावट है, तो उसका भी रीज़न है बजट आने के बाद काफ़ी गिर चुका है, इस वजह से। अब हम फाइनेंशियल देखते हैं इसके मार्च 19 से जून 19 के क्वार्टर के, यानी क्वार्टर वन के, जून 19 के आ चुके हैं। और नेट सेल्स जहां मार्च 19 में थी अड़तीस हज़ार दस करोड़ की, में जून 19 में हो गई अड़तीस हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ की, जो कि zero point four three percent की अपसाइड है। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में थोड़ी सी गिरावट है और नेट प्रॉफिट मेंटेन किया हुआ। देखिए मार्च 19 में था 8,126 करोड़ और जून 19 में हो गए 8,131 करोड़, जो कि 0.06% की अपसाइड है। मार्जिन में भी थोड़ी सी जो है यहाँ गिरावट है 0.21% के आसपास। लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर भी कंपेयर करते हैं जून 18 से जून 19 के बीच में, तो नेट सेल्स जहां जून 18 में थी चौंतीस हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ की, जून 19 में हो गई अड़तीस हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़, जो कि 11.42% की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी ten point six five, six five percent की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी देखिए शानदार है, जून 18 में थी 7,340 करोड़ की, जून 19 में हो गई 8,131 करोड़ की, जो कि 10.78% की अपसाइड है। और मार्जिन में थोड़ी सी 0.18% के आसपास ही गिरावट है। <clears throat> और प्रमोटर्स के पास 72% के आसपास के होल्डिंग है। तो होल्डिंग को लेकर बजट में एक और अनाउंस किया गया है, <clears throat> sorry, शायद इसी वजह से मार्केट में आई और भी कई सारे कारण हैं, लेकिन एक और भी गवर्नमेंट तरफ से कहा गया है कि प्रमोटर्स के पास 65% से ज़्यादा की होल्डिंग नहीं होगी, 35% के आसपास पब्लिक शेयर में उनको होल्डिंग करनी ही पड़ेगी। तो इस प्रकार से जहाँ बहत्तर परसेंट इनकी हो, अगर ये लागू होता है तो 65 परसेंट के आसपास की रह जाएगी। इनको कम करनी ही पड़ेगी, पब्लिक में देना ही पड़ेगा। और mutual funds की जो स्कीम्स हैं अड़तीस हैं, एफ I I's हैं one thousand three hundred twenty four, ज़बरदस्त है। एल आई सी भी है फोर परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और इंडिविजुअल है three point six two percent के आसपास। देखिए Dividend जो लास्ट दिया था चार जून 2019 को अठारह रुपये पर शेयर के हिसाब से, अभी अनाउंसमेंट हुआ पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से, तो ज़रूर मिलेगा। जो लोग एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं उनको आ, मिलेगा पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से। तो एक बेहतरीन कंपनी के रिजल्ट्स आ चुके हैं और रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे रहे, बहुत बुरे नहीं रहे। और इस समय मुझे लगता है कि काफ़ी गिरावट चल रही है IT sector में, हालांकि पूरे मार्केट में ही गिरावट है। तो अगर आपको नीचे के लेवल पे और मिलता है तो ज़रूर आप ख़रीदते जाएं, ख़रीदते जाएं। मैं मानता हूं कि इक्कीस सौ रुपये का शेयर है कहने में, क्योंकि रिटेल निवेशक का जो पैसा होता है, मान लीजिए कि इन्होंने दस शेयर्स भी ले लिए तो भी बीस हज़ार के आसपास, बीस इक्कीस हज़ार हो जाते हैं। तो क्वांटिटी कम आती है लेकिन प्राइस ज़्यादा लग जाता है। लेकिन जिस हिसाब से कंपनी है, जिस हिसाब से रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय है, जिस हिसाब से रिटर्न ऑन इक्विटी है, उस हिसाब से प्राइस जो कंपनी की वैल्यू कम है, प्राइस बड़ा नहीं है। क्योंकि आपने देखा दस सालों में आपका पैसा दस गुना के आसपास इसने कर दिया है करीब करीब। अब देखिए आर ओ सी है इसका seventy three point nine three percent, return on equity है thirty four point three two percent. तो शानदार कंपनी है, ऐसी कंपनियों के शेयर्स आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए। ये आपका पैसा लॉस में नहीं करने देती, आपको Dividend के माध्यम से हर साल चार बार पैसा देती है खर्चे पानी के लिए <laughs> जो कि टैक्स फ्री होता है। और इस तरीके से आपके पैसे को लंबे समय के लिए, और IT में अभी एक्सट्रीम नहीं आया है कि इस इंडस्ट्री में आगे आने वाले समय में सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, नहीं। डिजिटलाइजेशन जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस, ये आगे आने वाले बहुत सारी कंपनियों को अपनी सर्विसेज देती रहेंगी और नई नई चीज़ें ईजाद होती रहेंगी। तो अभी तो एक्सट्रीम चरम लेवल तो आया ही नहीं इस इंडस्ट्री में। जैसे होता ना कि चलो रियल इस्टेट में बहुत ज़्यादा बूम आ चुका था, अब ख़त्म हो गया, या एनर्जी के सेक्टर्स में बहुत ज़बरदस्त बूम आया था, वो भी ख़त्म हो चुका, अभी उनमें कोई कमाई नहीं रह गई। ऐसा अभी IT sector में नहीं है। अभी आने वाले कई सालों तक इनमें अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। तो जितने भी निवेशक हैं वो चाहें तो थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी एसआईपी भी कर सकते हैं, क्योंकि बड़ा प्राइस है नो डाउट, लेकिन अच्छी कंपनियों के शेयर रखें आप। देखिए यहाँ पे जो उनकी पीयर कंपनीज हैं उनमें नंबर वन कंपनी है। Thank you for watching this video friends.